नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope सब मज़े में होंगे। तो दोस्तों, आज मैं भी बहुत खुश हूँ और किचन से सारा काम निपटाकर मैं अपने कमरे में गेस्ट रूम में आ गई हूँ। शायद मैं गेस्ट रूम से ये पहली वीडियो शूट कर रही हूँ, क्योंकि इससे पहले मैंने गेस्ट रूम से कोई वीडियो शूट नहीं करी है। एक्चुअली क्या है, आज मेरे पेरेंट्स आने वाले हैं तो मैंने सोचा रूम की थोड़ी क्लीनिंग कर देती हूँ। ऐसे तो मेरा रूम अक्सर ही साफ ही रहता है, लेकिन जब कोई आता है ना तो लगता है थोड़ी सी चादर बदल लो और थोड़ी सी क्लीनिंग कर लो। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? रूम कितना भी क्लीन क्यों ना हो, जब गेस्ट आते हैं या कोई फैमिली आ जाती है तो थोड़ी सी लगता है उसकी सफाई कर दी जाए। तो यहाँ पे मैं बेडशीट बदल रही हूँ। बच्चे क्या है, बेड पे कभी खाना खाते हैं, खेलते कूदते हैं तो बेडशीट गंदी हो जाती है। तो इसकी सफाई रूम करके उसके बाद मुझे और भी छोटे छोटे काम है जो मैं निपटाऊंगी। और एक चीज़ आप देख सकते हो, ये बेड ना हमारी बहुत बड़ी थी और इसमें क्या होता है, कोई चादर आती नहीं। मैं किंग साइज का बेडशीट भी लेती हूँ तो भी वो बिछाने में मुझे बहुत दिक्कत होती है। तो मैंने क्या किया है, साइड से जो पुरानी बेडशीट होती है ना, उसके कपड़े काट कर इसमें लगा दी हैं ताकि बेड अच्छे से बिछ जाए। आप देख सकते हैं कितना साइज है, बहुत बड़ा बेडशीट का साइज है, क्योंकि मैंने साइड से इसकी चादरें लगा दी हैं। तो फाइनली बेडशीट मैंने बिछा दी है। अब थोड़ी सी क्लीनिंग भी कर देती हूँ।
दोस्तों, आपको पता है जिस दिन मैं चादरें चेंज करती हूँ ना, मुझे रियली बता रही हूँ, सोने में इतना मज़ा आता है, इतना कोजी कोजी सा फील होता है, क्या बताऊँ। और चादरें चेंज करके मैं इधर थोड़े से फ्लावर लगा देती हूँ। एक्चुअली क्या है ना, मेरी मम्मी को प्लांट का बहुत ज़्यादा शौक है। जब भी मैं घर जाती तो मम्मी से बोलती भी, मम्मी इतने सारे प्लांट आपने अपने रूम में लगा रखे हैं। और क्या होता है, वो नए प्लांट खरीदती जाती है लेकिन पुराने प्लांट वो कभी हटाती नहीं है। तो उनका जो कमरा है ना, वो भी पूरा फूलों से भरा है। तो मैंने साइड में यहाँ पे भी थोड़े से प्लांट लगा दिए, आर्टिफिशियल फ्लावर लगाए हैं मैंने, तो ये भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो फाइनली हमारा कमरा सेट हो चुका है, बिल्कुल सिंपल एंड सोवर। बाद में मैं इसको ऑर्गेनाइज भी करने वाली हूँ, अभी इसकी ऑर्गेनाइजेशन वीडियो भी बनाऊंगी, फिर आपके साथ शेयर करूंगी। और कमरे सेट करने के बाद यहाँ पे मैं आ गई हूँ बालकनी में, क्योंकि अभी समर सीजन शुरू हो गए हैं। तो मैंने कुछ प्लांट मंगवाए थे अपनी बालकनी में रखने के लिए। बालकनी हमारी बहुत बड़ी है, तो प्लांट का तो ऐसे मुझे शौक है, लेकिन मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा प्लांट टिकते नहीं है। तो इस बार मैंने माली से बुलवा के थोड़े से प्लांट लगवा रही हूँ। बहुत प्यारे प्यारे से फ्लावर है, आप देख सकते हो। तो और भी आगे प्लांट लगाऊंगी। अभी कुछ प्लांट मंगवाया था मैंने, तो सोचा उसको बालकनी में लगा देती हूँ। फिर मम्मी पापा के आने का भी टाइम शुरू हो जाएगा, अभी बस वो आने ही वाले होंगे।
इकट्ठे ही फ़ोटो ले लेना रुक जाओ दो minute.
Hello everyone, welcome to Alka hobby junction. दोस्तों, मेरे चेहरे से पता चल रहा है ना मैं आज कितनी खुश हूँ। क्यों खुश हूँ? पीछे देखिए मेरे पेरेंट्स आए हुए, मेरे मम्मी पापा। तो आपको इनसे लास्ट टाइम तो मिलवाया था मैंने, लेकिन पर्सनली नहीं मिलवाया था, तो आज पीछे मिलवाती हूँ। ये पापा है, पापा हेलो बोलिए।
हेलो।
ये मम्मी है और ये डुग्गू, इसको तो पहचान ही रहे होंगे आप। तो बस इसीलिए आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। एक्चुअली क्या ना, बहुत सालों के बाद मम्मी पापा आए, दो साल कोविड रहा और उसके पहले भी नहीं आ सकी, तो बहुत सालों के बाद आई, इसलिए मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ।
डुग्गू, तुम भी बताओ, नानू नानू आए तो डुग्गू क्या क्या करेगी?
मैं बाहर जाऊँगी नानू नानी के साथ और मैं मैं लूडो भी खेलती हूँ नानू के साथ बहुत बार।
लूडो भी खेलेगी नानू के साथ। एक्चुअली क्या ना, जब ये छोटी थी तभी आए थे मम्मी पापा तो इसको याद भी नहीं है। तो इसकी याददाश्त मतलब इस बार पहली बार ऐसा हो रहा है कि इसको याद है कि मम्मी पापा मतलब नानू नानी आए हैं तो ये भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। और ये जो घर है हमारा, अभी जस्ट शिफ्ट हुए आपको तो पता ही है। तो नए, नया घर भी है, मम्मी पापा इस नए घर में पहली बार आए हैं। पापा लोग, आप लोग को घर कैसा लगा?
बहुत सुंदर घर है बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा है।
बहुत सुंदर घर है। तो एनीवेज गाइस
मन भी लग रहा है अच्छे से।
पापा को मन लग रहा है, देखो अभी अभी आए और पापा को मन भी लगने लगा, मुझे भी बहुत मन लग रहा है।
तो यहाँ से जाने का मन भी नहीं कर रहा है।
तो <laughs> तो बस अभी पापा मम्मी आए तो हम बहुत सारी मस्ती करेंगे, बहुत जगह घूमने जाएँगे तो सबकी एक एक ब्लॉग बनाऊँगी और आपके साथ शेयर करूँगी। तो गाइज़ वीडियो से बने रहिए। तो दोस्तों आज था वीकेंड, फ्राइडे नाइट थी तो सोचा कल सैटरडे संडे छुट्टी होती है तो हम आ गए हैं Noida के dlfmall में, जो कि एक gamingzone एरिया में हम आए हैं। और यहाँ पे आप डुगू के एक्साइटमेंट देख सकते हो, वो कितनी एक्साइटेड है। काफ़ी दिनों से वो कह रही थी कि हमें जाना है, लेकिन कोविड या कोई कोई रीज़न था कि हम जा नहीं पाए, तो आज फाइनली हम सब यहाँ पे मज़ा और मस्ती करने आए हैं। और ये जो gamingzone एरिया है ना, इसमें बहुत सारे गेम है, बच्चों के लिए तो ये बहुत ही अच्छी जगह है। आप चाहे तो यहाँ पे बच्चों को लेके आ सकते हैं। और बस यहाँ पे बहुत सारे गेम खेलेंगे, मस्ती करेंगे और बस इंजॉय करने वाले हैं। तो इसके बाद हमने थोड़ी सी बॉलिंग भी की। बॉलिंग करने में तो हमें बहुत मज़ा आया और पता है पापा को भी बॉलिंग करना बहुत पसंद है, तो पापा ने भी यहाँ पे बहुत इंजॉय किया।
तो दोस्तों, लाइफ बहुत छोटी होती है, पता ही नहीं चलता जीवन में कब क्या हो जाए। तो अपनी इस लाइफ को आप इंजॉय कीजिए, मस्ती कीजिए, दूसरों के साथ खुशियाँ बांटिए, खुद भी खुश रहिए। तो बस यहाँ पे हमारी मस्ती हो गई है और बच्चों ने भी खूब इंजॉय किया, मैंने भी खूब इंजॉय किया और बहुत सारी मस्ती की। I hope तो आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो अब मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।